उमेर इस वक मुल्क भर में जो धूम मची हुई है वो उंची दिवारों की मची हुई है लेकिन ये उंची दिवारें जो है इनका तालुक किसी तामिराती शूबे से और ना ही वजिर आजम के नया पाकिस्तान हाउसिंग मंचूबे से इसका कुछ लेना दिना है ये है बिला पर अप्लोड होने के बाद सिर्फ दो दिन लगे है इस गाने को और इसने 75 लाग से जायद बारी गाना था उसका ये सेकिंड पार्ट है और बारी टू कह सकते हैं और ये मुस्तलसल टॉप ट्रेंड में है जब से ये गाना जो है रिलीज हुआ और इस गाने ने अली जफर के अले से पहली पूजिशन जो है वो चींदी और अब मुस्तलसल शायकीन में बहुत ज्यादा मकबूल है गुलुकार बिलाल साइद ही हमारे साथ मौजूद है उनसे बात करते हैं बिलाल बहुत शुक्रिया में जाइन करने के लिए सबसे पहले तो रिस्पॉंस कैसा मिला आ शुक्रियों अछरी कि अधिल्क मेरी इस अधियो हम शुक्राइए कि यहाद भूमी स्टोरी में गी जज़ए तो वारुवक्त जो जाए रूं रूं iß था। तो मुझे मैंने लगा कि okay, a girl who is actually scared to listen to her heart, अगर तो उसका दिल पर से तोटेगा, तो how she is gonna act. So I think महाँ से पर एक स्टोरी क्रेट वी, और that's how I started writing Bari too. ठीक है, और Bilal जो Bari था, उसका response हमने देखा कि वो बहुत ही ज्यादा अच्छा था. इसका response अभी दो से तीन दिने, इसका response आपको किस तरह से मिल रहे हैं? Actually, I'm surprised, मैंने सोचा था कि हाँ, बलकुल क्योंकि लोगों की affiliation बहुत है Bari की स्टोरी के साथ, और अल्मोस लोगों ने इसको ऐसे ओन किया, जैसी उनकी अपनी स्टोरी है. Bari 2 जो है, उसका response मुझे नहीं लग रहा था कि उससे डबल होगा, but actually, this has blown me away. अभी आपके न्यूज चैनल पही मैं आपको बताता हूं कि, हम इस वक्त यूट्यूब के वर्ल्ड वाइड चार्ट पे ट्रेंड कर रहे हैं, जो के पूरी दुनिया में जो यूट्यूब के चार्ट है, हम उस पे टॉप 20 में हैं, हम इंडिया पे टॉप 8 में हैं, हम इंग्लेंड में टॉप 20 में, हम पास्कान में नमबर वन पे हैं, तो व्ल्ड वाइड ट्रेंड कर रहे हैं सुब्धाना. अच्छा बिलाल, ये गाना जो है बारी हो या बारी टू हो, ये दोनों गाने जो हैं, इससे जो आदियन्स हैं, जो अवाम हैं, उन्होंने अपने आपको बहुत ज़दा कनेक्ट किया है, उसके लिए आपने क्या सोचा था, क्या जो बैग्राउंड जिस तना की गलियां इस्तिमाल की गई, घर इस्तिमाल किये गए, ये सब कुछ काफी सोच कर आपने किया, क्योंकि इससे इसको देखते हैं या सुनते हैं, तो ख्याल आता है कि ये आम सी लड़की की स्टोरी है, और इसलिए शायद रिलेट भी कर पाते हैं. बनाया हाला के मेरे क्याल में ये पहला ऐसा गाना था जो मैंने पाकिस्तान में बाकाइदा शूट किया, लोगों को ये क्लियर हुआ कि मैं एक पाकिस्तानी सिंगरू जर्वाइस तो मुझे कभी इंगलेंड का बनादे थे थे, अब भी सोचते हैं, मैं बतानी, अक्रोस तो मुझे को ये स्टोरी, बिल्कुल पाकिस्तानी नहीं है, वहां तक भी पहुंचा कि ये पाकिस्तान का कल्चर है, अगर लाहूर में अपनी ये शूट किया, तो लाहूर का अपनी लुक है, और आपने कहा कि लोगों के फिलेशन है इस बारी के साथ, तो ये फिलेशन का सिल्सला बारी थ्री तक भी जाएगा या बारी टू पर आगर रुख जाएगा ये? यार, मैं वैसी सोच रहा था, हमें सोची स्पेंस के स्टोरी चोड़ देनी चाहिए थी, यार, मैं कि लोगो कहेंगे बारी थी बिए बनाएगा मुए लगा.. ये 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 या सिल्सला ऐना चाहिए उस लड़की का दिल नी टूटना चाहिए, शादी तक जा जार पी जाएगा इसल्सला कि ब्शला फिले नी जाएगा,갔। बहुत बापका और वो तमाम लोग जो हमें हमें देख रहे हैं उनको पता चल गया होगा कि बिलाल सही जो है वो पाकिसान की प्राड़क्ट है वो शायद इसलिए कि इन्होंने कुछ इंडियन सिंगर्स की साथ इसलिए बाहर भी काम किया है तो इसलिए से लोगों को लगता बिलाल सही बहुत अपने और बहुत पाकिस्तान के ही है और उनका ही गाना जो है बहुत बहुत उनको हम कंँर्चुलीट भी करना साहेंगे कि बहुत अच्छा उनका गाणा जा रहे हैं और आगे पी इसी जना से अधना तरक्की कर झाल झाल झाल